हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मारोक्स यूटूब चैनल, फार्मारोक्स के यूटूब एज्यूकेसनल चैनल में आपका स्वागत है आज की उडियू लेक्चार में हम डिटेल में स्टेडि करेंगे लिंकोमाइसन इंजेक्सन के बारे में तो हम सिखेंगे उसके बेजिक यूश के बारे के कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडिसन में लिंकोमाइसन इंजेक्सन जो वो लगाया चाता है फिर जानेंगे कि उसका डोस क्या होता है, किस तरह से आप उसको डायलूट कर सकते है मतलब की कौन से आईवी फ्लूइड के इंदर उसको मिक्स कर सकते है और कितने दिन का कोर्स रहेगा इसके ट्रेट्मेंट के लिए तो इसके डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्ट्वेन जानते है लिंकोमाइसन इंजेक्षन के बारे में तो एक्स्पट लेक्चर वायमर सर असिस्टम प्रोफेशर एंड लफ वाउन्डर ओव फावरॉक्स थेंक यू बर वर बीन, फावरॉकस में मिली सीखे अलग अलग बीमारीों के बारे में उनके उपचार के बारे में medicine course में pharma rocks के अब उपर के जैसे आज हम यहाँ पे linkomycin के बारे में detail में सिखेंगे ऐसे इसी के अलग-अलग दवायों के बारे में medicine course में pharma rocks के अब उपर वो भी affordable price में एक साल तक तो यह course को join करने के लिए हमें whatsapp करें या फिर हमारी app को download करें हमारी second channel को भी subscribe करके support करें जिसका नाम है alisa rocking tells link description box में मिल जाएगी तो आप समझते हैं linkomycin injection के बारे में तो यह ऐसे class का medication है कि जिसको हम antibiotics कहते हैं और antibiotics के अंदर भी यह linkosomide class के जो antibiotics होते हैं यह category की यह medication है फिर उसके बारे में detail हम जाने तो यह एक popular antibacterial drug है prescription based medication रहेगी और बहुत सारी number of bacterial infections को treat करने के लिए linkomycin use किया जाता है फिर linkomycin के बारे में आपको यह एक बात जरूर से पता होने चाहिए कि अगर किसी को penicillin के allergy है cephalosporin के allergy है और वो antibiotics नहीं ले पाते तो उस वग linkomycin injection जो उनके लिए based रहता है because linkomycin specially ऐसे cases में कभी काफी ज्यादा use किया जाता है कि जिस वक्त लोगों को penicillin या फिर cephalosporin की allergy होती है या फिर वो लोग नहीं ले पाते वो medication तो ऐसे cases में यह injection जो वो based रहता है और यह बहुत सारे bacterial infections को treat करने के लिए use किया जाता है but खास द्यान यह रखना है कि जिसे कि आपको common cold होता है या फिर flu होता है तो उसमें यह medication useful नहीं होती because यह medication antibacterial है और viral infection को यह ठीक नहीं करता है उसके basic use देखे तो middle year में जब infection होता है मतलब कि otitis media जो हम bacteria के कारण तो उसको ठीक करने के लिए linkomycin injection जो दिया जाता है फिर bone या फिर joint में कोई infection हुआ है bacteria के कारण pneumonia के condition है या फिर आपके lungs में infection है skin उपर infections हुए जैसे कि या पर आप देखो कि यह इस type का skin infection है कोई गाव हुआ है और वह गाव जो है वह जल्दी से सूख नहीं रहा है तो गाव सूखाने के लिए भी linkomycin injection जो पेशन को लगा जाता है pelvic inflammatory disease में भी यह medication यूज की जा सकती है bacterial endocarditis की condition के जिसके अंदर specially जो bacteria के कारण आपके heart के walls होते हैं वहाँ पे infection हुआ है nozzle sinuses या फिर sinusitis की condition कहते है फिर strep throat की condition की जो bacterial infection है तो सभी type के bacterial infections को treat करने के लिए linkomycin injection जो है वो use किया जाता है उसके mechanism के बारे में समझे तो यह protein synthesis की process होती है किसी भी bacteria's के अंदर उसको inhibit करके काम करता है तो protein synthesis दो तरीके से खास inhibit होता है एक तो 50S sub unit से bind होके कुछ medications अपनी effect दिखाती है तो वो same effect है यह linkomycin के कि जैसे macrolides काम करते है clindamycin है linear solid है chloramphenicol and streptogramins जो medication है उसी तरह से यह linkomycin भी similar way से काम करता है और bacteria के अंदर अपना protein का synthesis नहीं होने देता और protein ना बनने के करण bacteria जो है वो आगे के category में हम include करते हैं उसके daily dose के बारे में हम जाने तो खासकर 300 से लेकर 600 mg जितना intramuscular या फिर IV के थुरू patient को दिया जाता है हर 6 या 12 गंटे पर बट अब जानते हैं उसके detail dose के बारे में सुरुआत करते हैं IEM route से कि जब आप उसको intramuscularly देते हैं तो दो तरीके से dose जो है वो आप categorize करोगे एक adult के लिए और एक children के लिए तो adult के लिए समझे के काफी serious infection है तो उस वक 600 mg जितना medication मतलब कि यह 2 ml जितना injection patient को लगाया जाता है हर दिन या पी लिखे कि every 24 हर 24 गंटे पे यह injection patient के muscles में लगाया जाता है और दूसरा injection उसके exact 24 hours के बाद मतलब कि एक दिन बाद दूसरे injection को लगाया जाता है serious infection में but समझे के बहुत ज्यादा serious infection है तो उस वक्त यह dose जो वह double कर दिया जाता है मतलब कि 600 mg exam जो ml आप per day लगा थे उसके बजाए हर 12 गंटे पे लगाएंगे तो इस तरह से iam root से root यह dose हो गया linkomycin का आप जानते है children's के लिए तो children के लिए dose calculation करने पड़ती है 10 mg per kg per day के हिसाब से तो यह formula के according to आपको dose calculation करना पड़ता है बच्चों के लिए जो के बच्चे का वजन है 20 kg है बच्चे का वजन तो उसके लिए dose हो जाएगा 20 into 10 मतलब कि 200 mg उसके लिए dose हो जाएगा per day का तो maximum 200 mg ही बच्चे को देना चाहिए तो इस तरह से बच्चों के लिए dose calculated होता है linkomycin injection में अब IV के लिए बात करें तो IV में क्या होता है कि अगर एक ग्राम का linkomycin injection आप लेते है तो उसको dilute किया जाता है minimum 100 ml जितने appropriate solution के अंदर जैसे कि जो IV fluids होते है उसके अंदर और minimum एक गंटे तक वह infusion rate रखा जाता है तो यहाँ पे आप table में देखोगे तो easily आपको समझ आए जाएगा कि समझे कि आप 600 mg वाला लेते हैं तो उसको dilute किया जाता है 100 ml के अंदर और वह 100 ml क्यार हैगा तो आप D5W भी यूज़ कर सकते हैं D10W भी यूज़ कर सकते हैं NS कि जो normal saline solution हम कहते हैं DNS यूज़ कर सकते हैं RL जैसे अलग-अलग IV fluids को यूज़ कर सकते हैं और टाइम रखना होता है minimum एक गंटे का कि अगर आप 600 mg जितना dose patient को deliver कर रहे हैं यह खास ज्यान रखे कि 600 mg के लिए 100 ml का dilution करना ज़रूरी है उसी तरह से समझे कि आप 1 g जितना deliver करते हैं patient को तो उसके लिए dilution करना पड़ेगा आपको 100 ml जितना और infusion rate रखेंगे आप 1 hour मलब कि एक गंटे तक दिरे-दिरे medication patient की body में जाएगी अगर 2 g आप इंजेक्ट करते हैं तो उसके लिए 200 ml का dilution आपको करना पड़ेगा और उसके लिए आप 2 गंटे का time interval रखेंगे कि 2 गंटे तक medication दिरे-दिरे patient की body में जाएगी अगर 3 gram है तो 300 ml और time 3 hour और 4 gram के लिए 400 ml जितना dilution करना पड़ेगा और time रहेगा 4 गंटे तक तो इस तरह से minimum requirement यह है कि अगर समझे कि आप 1 gram जितना inject करते है तो dilution करना पड़ेगा आपको 100 ml और वो time रखना पड़ेगा आपको minimum 1 hour time आपको रखना पड़ेगा तो यह आपको खास दियान रखना है कि अगर 2 gram हो जाता है तो तो dilution भी double हो जाएगा और time भी double हो जाएगा तो dilution करने के बाद आप किस तरह से लगा सकते तो 600 mg से लेकर 1 gram serious infection में हर 8 से 12 गंटी पर patient को लगाया जाता है और बहुत ही जादा serious infection तो उस वग वो dose increase करके आप 3 से 4 gram पर day भी कर सकते हैं और बच्चों के लिए समझो कि आपको calculate करना है तो 10 से लेकर 20 mg पर kg पर day के हिजाब से दिया जाएगा वो भी divided doses के अंदर तो इस तरह से बच्चों के लिए आप calculate कर सकते हैं अब जानते हैं linkomycin के side effects के बारे में तो unpleasant या फिर metallic taste आप फिल कर सकते हैं जब आप ये medication capsule के form में या फिर injection के form में लेते हैं second nausea vomiting जैसा हो सकते हैं मेलकि उल्टी होना जी गबराना joint pain जैसा आप फिल कर सकते हैं heart burn या फिर acidity जैसा मेलकि सीने में जलन या फिर आपको acidity जैसा फिल होगा ये medications लेने के बाद फिर आपके mouth के अंदर white patches जैसा आपको फिल हो फिर vaginal discharge जो थीक या फिर white vaginal discharge आपको हो सकता है अगर आप linkomycin medications लेते हैं फिर burning itching and swelling of vaginal जैसे side effect ये medication कर सकती है उसके warning समझना खास जरूरी है because ये medication कुछ ऐसे dangerous bacteria की growth आपके intestine में करवा सकती है जैसे की Clostridium difficile bacteria जो होते हैं कि या पर जो आप डायग्राम में देख रहे हैं वो ऐसे bacteria की जो आपके large intestine में grow करते हैं और वहाँ पे grow करके वहाँ पे वो inflammation यानि कि surgeon करवा सकते हैं तो large intestine में surgeon होने के करण वो colitis की condition produce करते हैं कि ulcerative colitis तो ये complications करवा सकती है कि आप linkomycin लंबे समय तक यूज करते हैं because इसका एक ये side effect भी हम माने या फिर एसी warning माने कि ये bacteria आपके intestine के अंदर ऐसे dangerous bacteria जैसे कि Clostridium difficile bacteria की grow करवाते हैं और वो responsible बनते हैं आपके intestine के अंदर सूजन के लिए तो contraindications उसी पर से बनेगे कि अगर कोई ulcerative colitis का patient है या फिर inflammatory bowel disease का patient है तो उसको ये linkomycin injection नहीं लगवाना चाहिए फिर myasthenia gravis के जो एक skeletal muscle का disorder है वो percent B linkomycin injection ना लगवा है फिर diarrhea हुआ है आपको और diarrhea होने का reason है Clostridium difficile bacteria तो वो लोग भी linkomycin यूज ना करें because जैसे हमने जाना कि linkomycin के growth linkomycin जो है वो Clostridium difficile bacteria के growth करवा सकती है तो अगर आपको already आपकी intestine में वो bacteria ज्यादा है और ये injection कोई patient लगाता है तो वो bacteria और ज्यादा बढ़ सकते हैं फिर Crohn's disease की condition वो भी inflammatory condition ही है आपके intestine की फिर liver disease की जो patient है आपका जो blood आता है bowel movement के अंदर मतलब की समझे के आप stool pass कर रहे हैं और उस वक्त जो उसके अंदर blood आता है तो ऐसे लोग भी linkomycin injection को यूज़ना करें और renal impairment मतलब की ऐसे patient की जिनके kidneys अच्छे से काम नहीं कर रही है तो ध्यान यह रखना है कि intestine में कोई surgeon है skeletal muscle का कोई disorder है आपका liver खराब है C है मतलब की यह unsafe मानी जाएंगी कि अगर आप pregnancy में आप use कर दे तो तब भी use किया जाएगा कि जब उसके benefits ज़्यादा है risk के comparison में तो ऐसे कोई rare emergency cases में ही linkomycin वो भी gynecologist के सला के according to medical supervision में लगाया जाता है वरना यह medication को pregnancy के दोरान जो है वो completely avoid किया जाता है because of category C तो pregnancy में कभी भी linkomycin injection को use ना करें तो ऐसे detail में सीखे किसी भी दवा के बारे में medicine course में farmer ox के अब उपर कि जिससे आज हमने यहाँ पे linkomycin के use के बारे में सीखा उसका dose, उसके side effect, warning and contraindication कैसे उसको dilute करते हैं और dose calculation पे साथ में हमने समझा तो ऐसे ही सीखे एक साल तक affordable price में farmer ox के आप उपर medicine course में तो यह course जोइन करने के लिए में whatsapp करें 9016312020 पर या फिर हमारी app को download करें साथ ही हमारी second channel को भी subscribe करके हमें support करें जिसका नाम है alisa rocking tells link में आपको description box में दे दूंगा good luck and all the best